हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, मेरा नाम है संजीव, sanjeev kijani देख रहे हैं आप। दोस्तों आज की जो अंग्रेजी की क्लास है वो होने वाली है बिल्कुल धाकड़ वाली, बिल्कुल धाकड़ वाली क्लास होने वाली, क्योंकि अंग्रेजी बोलने के लिए हैव और हैज का जो कॉन्सेप्ट है, अगर आप उसको डिटेल से समझेंगे कि कैसे उसका इस्तेमाल होता है, कैसे वाक्य में उसको हम लोग सेट करेंगे, क्या उसका स्ट्रक्चर होगा, अगर आप इसको सीखते हैं तो अंग्रेजी बोलने का जो आपका पड़ाव है वो स्टेप बाय स्टेप पूरा होता जाएगा। तो ये क्या है, one of the big steps है हैव और हैज का क्लास। क्यों है? क्योंकि have has एक ऐसा टॉपिक है ना माय डियर फ्रेंड्स कि हैव का इस्तेमाल और हैज का इस्तेमाल मेन वर्ब के रूप में भी होता है और helping verb के रूप में भी होता है, इसलिए ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है। और आज की क्लास के बाद ये कंफ्यूजन नहीं होने वाला है। बने रहना वीडियो के अंत तक, पप्पा का नाम लेकर क्लास को शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है, कई क्लास में बताया है कि वर्ब को पहचानने का सिंपल सा तरीका है, लास्ट में आप उसके हिंदी मीनिंग में ना ढूंढिए। क्या ढूंढना है आपको? ना। अगर किसी हिंदी शब्द के लास्ट में आपको ना दिखे तो वो वर्ब होता है, है ना, वर्ब यानी कि एक्शन वर्ड। क्लियर है? अभी देखिए हैव का मतलब अगर आप नॉर्मली डिक्शनरी में सर्च करेंगे तो आपको दिखेगा रखना या पास होना, रखना या पास होना, ना, है ना। इसका मतलब क्या है? ये मेन वर्ब है। इसका मतलब क्या है? ये मेन वर्ब यानी कि मुख्य क्रिया। ठीक है। अभी आपको एक कंफ्यूजन आएगा कि सर अचानक से आप मेन वर्ब, helping verb ये सब क्या बोलने लगे, समझ में नहीं आ रहा है। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको समझ में नहीं आ रहा होगा। मेन वर्ब क्या होता है, जैसे कि जो भी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में जो करते हैं एक्शन, जैसे कि खाना पीना, जाना, बोलना, रोना धोना, उछलना कूदना, सब में देखिए ना आ रहा है, ना, है ना। ये क्या है? मेन वर्ब होता है, मेन, मेन काम। ठीक है। और helping verb क्या होता है, जब हेल्पिंग का नाम ही है हेल्पिंग, सहायक, वो क्या करेगा, मेन वर्ब का ना हेल्प करेगा वाक्य में। वो हम लोग अभी आगे देखेंगे ना, टेंशन नहीं लेने का। तो मेन वर्ब क्लियर हो गया, क्योंकि वो मेन होता है, दिन भर उसी को यूज करते हैं, सबसे ज्यादा उसी को यूज करते हैं, इसलिए मेन हो गया। क्लियर। अभी देखिए हैव का इस्तेमाल आपको सिर्फ और सिर्फ इन्हीं चारों के साथ करना है, आई, यू, वी और दे, बस आई, यू, वी, दे, इन्हीं चार के साथ आप हैव का इस्तेमाल करेंगे और किसी के साथ नहीं करेंगे। और एक चीज है जिसके साथ इस्तेमाल करते हैं, दैट इज प्लूरल। ठीक है, लेकिन ये एक कॉन्सेप्ट है पूरा, इसको समझाऊँगा अलग से, but day to day life में जो हम लोग यूज करते हैं उसकी बात मैं कर रहा हूं, दैट इज कि आप आई, यू, वी, दे, इन चार को एकदम मन में सेट कर लीजिए, इन्हीं के चार के साथ हम लोग को यूज करना है, क्योंकि लोग अक्सर कंफ्यूज होते हैं और गलती करते हैं। कई लोग ही के साथ हैव लगा देते हैं, यू के साथ हैज लगा देते हैं, उल्टा पुल्टा करते हैं, इसलिए माइंड में सेट कर लीजिए आई, यू, वी, दे, आई, यू, वी, दे। ठीक, क्लियर। इसका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट में करेंगे, वर्तमान में, पास्ट में नहीं करेंगे, फ्यूचर में भी नहीं करेंगे।
ठीक, बड़े आगे चलिए। स्ट्रक्चर बिल्कुल आसान। सब्जेक्ट यानी कि वाक्य में जो काम करने वाला होता है वो होता है सब्जेक्ट। ठीक है, छोटा सा एग्जांपल देके सब्जेक्ट क्लियर कर देते हैं। जैसे कि वह फुटबॉल खेलता है, वह फुटबॉल खेलता है, खेलने का काम हो रहा है इस वाक्य में, कौन खेल रहा है? वह खेल रहा है, है ना, तो वह हो गया सब्जेक्ट। ठीक, खेलने का काम हो रहा है, जो काम होगा यानी कि खेलना, वो वर्ब हो जाएगा। और खेलने का असर जिस पे पड़ेगा, काम का असर जिस पे पड़ेगा वो होता है ऑब्जेक्ट। यानी कि मैं, वह फुटबॉल खेलता है तो फुटबॉल पे लाते पड़ रही है, है ना, तो फुटबॉल हो गया ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट क्लियर। तो इसका स्ट्रक्चर देखिए, पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है यानी काम करने वाला, फिर आपको हैव लगा देना है, फिर आपको लास्ट में ऑब्जेक्ट लगा देना है, मतलब काम का असर जिस पे पड़े। ऑब्जेक्ट को आप ऐसे समझिए, बचा खुचा शब्द, वर्ब के बाद, वर्ब के बाद, ठीक है, तो वर्ब यहाँ पे कौन है आपका? हैव है, हैव तो मेन वर्ब है ना, तो वर्ब के बाद जो बच गया उसको फेंक दो उधर, उसको फेंक दो उधर, है ना, वर्ब के बाद उधर फेंक देना है। ठीक है, तो subject plus have plus object, simple सा स्ट्रक्चर है। क्लियर। अभी देखिए वाक्य में इसका यूज करेंगे तुरंत से समझ में आएगा। जैसे कि मेरे पास एक कार है, पास है, किसी के पास होना, हैव का मतलब ही तो होता है रखना या पास होना। मैंने एक कार रखा हुआ है, मैंने एक कार रखा हुआ है, या मेरे पास एक कार है, एक ही बात है ना। ठीक, तो अभी देखो मेरे पास है तो पास है यानी कि हैव हो गया इसका अंग्रेजी। मेरे पास यानी कि आई, मेरे पास है, आई के पास है, I, I have what, a car, I have a car. ठीक है, तो ये देखो सब्जेक्ट हैव और बचा खुचा शब्द यानी कि object, I have a car, I have a car बन गया। चलो नेक्स्ट देखो, उनके पास एक बड़ा घर है, तो सबसे पहले आपको क्या देखना है, पास है मतलब हैव तो लगेगा। उनके, उनके का अंग्रेजी होता है दे, ठीक है, सब्जेक्ट हो गया दे हैव, उनके पास है, क्या है भाई, एक बड़ा घर, अ बिग हाउस, एक बड़ा घर, तो they have a big house, उनके पास एक बड़ा घर है, बन गया वाक्य। क्लियर, क्लियर है ना। अभी देखो हमारे पास कोई चारा नहीं है, कोई चारा मतलब उपाय नहीं है, चारा मतलब वो खाने वाला चारा नहीं है, ठीक है, उपाय वाला, कोई सोल्यूशन नहीं है यार, हमारे पास कोई सोल्यूशन नहीं है। ठीक है, तो पास है, पास है यानी कि हैव लगना है। हमारे पास अंग्रेजी हो गई वी, वी हैव, कोई उपाय नहीं, कोई उपाय, उपाय का होता है चॉइस, उपाय का चॉइस नहीं है, no choice, we have no choice, बन गया वाक्य। क्लियर। चलो।
नेक्स्ट देखो, अभी हैव का हम लोगों ने देख लिया मेन वर्ब, हैव का देखा मेन वर्ब। अब देखेंगे helping verbs के रूप में उसको कैसे यूज कर सकते हैं। helping verbs यानी कि सहायक क्रिया, helping verbs यानी कि सहायक क्रिया, सहायता करेगा वो वाक्य में। नियम वही रहेगा, आई you we दे के साथ ही इस्तेमाल होना है, same to same, structure change हो जाएगा, ठीक है, स्ट्रक्चर चेंज होगा। हालांकि इसका स्ट्रक्चर और भी है, एक स्ट्रक्चर मैं अभी आपको बता रहा हूं, सब्जेक्ट प्लस हैव जो सबसे ज्यादा यूज होता है, plus V three plus object, subject लगा दो फिर हैव लगा दो, इतना तो सेम ही था उसमें भी। वर्ब का तीसरा रूप आपको यूज करना है और जो बचा खुचा शब्द है उसको आपको यहाँ पे फेंक देना है, चला गया उधर, है ना। तो subject plus have plus V three plus object बन जाएगा वाक्य इसमें आपका, ठीक है। क्लियर है, समझ में आ रही है चीजें? अभी देखो सेंटेंस लेंगे, समझ में आ जाएगा। अच्छा आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि प्ले स्टोर पे जाएंगे, गूगल प्ले स्टोर पे sanjeev kijani मेरा ऐप आ गया है, आपका अपना ऐप आ गया है। तो अगर आप उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं, spoken English course, English reading course, English grammar course, English foundation course, किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। फी वहां पे आपको दिख जाएगा, इंडिविजुअल कोर्स का अलग अलग फी है, तो उसको आप ले सकते, देख सकते हैं। प्लस क्या है, कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, ये वाले नंबर पे फोन कर लेना, nine one five three double seven three four seven eight, WhatsApp करो, ठीक है। और उसके बाद फिर वहाँ पे समझ लो कैसे कैसे क्या होना है, कैसे कैसे, कोई भी डाउट हो तो। ऐसे तो ऐसे कोई फोन करने की जरूरत नहीं है, सीधा प्ले स्टोर पे जाओ, एडमिशन ले लो, ठीक है। sanjeev kijani ऐप को इंस्टॉल कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी देखो इस, इसका स्ट्रक्चर, तो subject plus have plus V three plus object, subject plus have plus V three plus object. मैं पूरा कर चुका हूं, क्या पूरा कर चुका हूं? कोई भी काम, कोई भी काम, ठीक है, मैं पूरा कर चुका हूं या मैंने पूरा कर लिया है। इसी वाक्य को मैं ऐसे कह सकता हूं ना कि मैंने पूरा कर लिया है, एक ही बात है। मैं पूरा कर चुका हूं या मैंने पूरा कर लिया है, कोई भी काम, ठीक। अभी देखिए, तो ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, इससे ये पता चलता है कि कोई भी काम कंप्लीट हो गया है। कोई भी काम, जैसे मान लो मैंने खा लिया है, मैंने खा लिया है, मैंने याद कर लिया है, मैंने पढ़ लिया है, तो काम जो है वो पूरा हो जाएगा। तभी आपको ये वाला स्ट्रक्चर यूज करना है, काम जो है वो पूरा हो जाएगा, ठीक। अभी देखो, मैं आई, ठीक, पूरा कर चुका हूं मतलब कंप्लीट कर लेने को कहते हैं पूरा कर लेना, कंप्लीट कर लेने को कहते हैं पूरा कर लेना। तो हैव आना है, हैव लगा दिया, कंप्लीट का भी थ्री लगाना है, that is completed, I have completed, मैंने पूरा कर लिया है। क्या कर लिया है? I have completed my task, I have completed my homework, I have completed my project, कुछ भी जो भी आपको लगाना है, ठीक है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट देखिए, आप खा चुके हैं या आपने खा लिया है, आपने खा लिया फिर से मांग रहे हैं, गलत बात है ये, है ना। तो आप खा चुके हैं या आपने खा लिया है, क्लियर। अभी देखिए, आप यू हो गया, कोई भी काम पूरा हो गया, मतलब खाने का काम पूरा हो गया, इसीलिए ये वाला स्ट्रक्चर यूज कर रहे हैं। आप खा, ठीक है, तो आपके लिए यू आ गया, चुके हैं हैव आ गया, खाना को अंग्रेजी में कहते हैं ईट, उसका लगाना है भी थ्री, तो you have eaten, you have eaten, आपने खा लिया है, आप खा चुके हैं, तुम खा चुके हो, तुमने खा लिया है, सभी का अंग्रेजी यही होगा, ठीक है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यू का मतलब ही होता है तुम, आप, तुम सब, ठीक। और हिंदी वाक्य को दो अलग अलग तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं, इसीलिए इस अंग्रेजी सेंटेंस का चार हिंदी होगा, ठीक है। आप खा चुके हैं, आपने खा लिया है, तुम खा चुके हो, तुमने खा लिया है। हम लोग देख चुके हैं, कोई मूवी की बात हो रही है, हम लोग देख चुके हैं, या कोई भी सीनरी की बात हो रही है, ठीक है, मूवी की बात होगी तो बताऊंगा अभी यहाँ पे, पहले ट्रांसलेट करते हैं फिर आपको बताते हैं। जैसे कि हम लोग देख चुके हैं, तो हम का अंग्रेजी वी लिख लिया, देख चुके हैं, कोई भी काम कर चुके हैं तो हैव लगाया, ठीक है, चूंकि वी के साथ हैव लगना है, आई you we दे के साथ हैव लगना है, लगा दिया। अब देखना को कहते हैं सी, उसका भी थ्री तो सिन हो जाएगा, ठीक। अभी देखिए, अभी क्या होता है कि आपने देखा होगा कि लुक मतलब भी देखना होता है, सी मतलब भी देखना होता है, और वॉच मतलब भी देखना होता है। तीनों का मतलब होता है देखना, तीनों का मतलब होता है देखना। एक वीडियो में मैंने इसको बताया हुआ है, पूरा इसी पे बेस्ड है। लुक, सी, वॉच, क्या डिफरेंस है और कैसे इसको क्या, क्या होता है, इसका यूज क्या है। जब भी आप कोई मूवी देख रहे हैं, मूवी यानी कि कोई चलता हुआ चीज आप जब देखेंगे तो वॉच यूज करेंगे। कोई चलता हुआ चीज अगर आप देखेंगे तो वॉच यूज करेंगे। अचानक से कोई आपके सामने आ जाए तो लुक यूज करेंगे, तो लुक यूज करेंगे। और नॉर्मली सी यूज करेंगे, नॉर्मल सेंटेंसेस में सी। आई बात समझ में? कोई चलती हुई चीज, जैसे मूवी देख रहे हैं, सिनेमा देख रहे हैं, कोई भी जैसे कि कोई ऐसा चीज चल रहा है जो मूविंग है, कोई भी चीज, जैसे कि मान लीजिए सर्कस में आप गए, को-, कोई ऐसी जगह पे आप गए जहाँ पे कुछ चल रहा है, तो चलते हुए किसी चीज को देख रहे हैं तो वॉच होगा। आप चलते हुए देख रहे नहीं, कोई चलती हुई चीज, ठीक है, वॉच। सी मतलब नॉर्मल के लिए यूज करेंगे, और लुक मतलब अचानक से कुछ आपके आसपास आ जाए तो लुक यूज करेंगे, ठीक है। डिटेल सेंटेंस के साथ वीडियो अवेलेबल है, जाके देख सकते हैं। तो वी हैव सीन बन गया वाक्य।
चलो नेक्स्ट देखो, हैव समझ में आ गया। हैव का दो इस्तेमाल होता है, पास होना, रखना, ठीक है। आई यू वी दे के साथ उसका यूज होना है। मेन वर्ब, helping verb कैसे यूज होना है वो भी आपको समझ में आ गया, दो तरीके से उसका हम लोग यूज करते हैं। क्लियर? आ जाओ हैज पे। हैज का भी लगभग सेम टू सेम है, सिर्फ डिफरेंस क्या है? सबसे पहला डिफरेंस तो ये है कि इसका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ आप इन चार चीजों के साथ करेंगे, ही सी इट नेम के साथ। एक और चीज है जिसके साथ यूज करते हैं, दैट इज सिंगुलर। वह, वो मैं आपको बताऊंगा आने वाले क्लासेस में, ठीक है। एक ही क्लास में सब बता देंगे, खिचड़ी हो जाएगा, दिमाग से सब गायब, ठीक। तो ही सी इट नेम के साथ इसका यूज करेंगे, मैक्सिमम इसी के साथ यूज करते हैं। मतलब आप इसको समझिए ना ऐसे करके, 80 टू 90% जो आप यूज करेंगे वो इसी के साथ यूज करेंगे। 10 से 15% सिंगुलर नंबर्स के साथ, यानी कि कोई भी एक वचन नाउन के साथ, एक वचन नाउन के साथ, मतलब सिंगुलर नाउन के साथ उसका यूज करेंगे, ठीक है। अभी देखो तो रखना पास होना सेम मतलब है, प्रेजेंट में इसका इस्तेमाल करेंगे। स्ट्रक्चर में सिर्फ डिफरेंस क्या आएगा, सब्जेक्ट यहाँ पे, वहां पे हैव था, यहाँ पे हैज आ जाएगा, और बाकी ऑब्जेक्ट। क्लियर? एग्जाम्पल देखिए, उसके पास एक कार है, तो नोटिस क्या करना है, पास है, हैज लिख लो, उसके पास ही, उसके पास अगर वो लड़का है तो ही बोलेंगे, अगर वो लड़की है तो शी बोलेंगे, क्योंकि जब आप बोल रहे हैं तो आपको तो पता है ना कि वो ही है या सी है, है ना। तो ही और सी ये आपको वाक्य के आधार पे, सेंटेंस के हिसाब से जब आप बोलेंगे तो आपको पता होगा ना, किसी लड़की की ओर इशारा करके बोलेंगे तो आपको पता है, अरे उसके पास तो एक कार है, है ना। क्लियर? तो ही हैज, उसके पास है क्या है, एक कार, ही हैज अ कार। रानी के पास एक विचार है, कोई दिक्कत नहीं है, हो सकता है, ठीक है। रानी के पास, रानी हैज एन आइडिया, उसके पास एक आइडिया है, स्टार्टअप करना है ना उसको, तो शी हैज एन आइडिया और Rani has an idea. Clear? कोई डाउट? चलो नेक्स्ट देखो, उसके सिर में दर्द है, उसके सिर में दर्द है। अब कहेंगे सर इसमें सिर में दर्द है, इसका पास होने से क्या संबंध है? तो पेन जितना भी होता है, पेन हो गया, इन, इन सभी के साथ हम लोग हैव या हैज का इस्तेमाल करते हैं, ठीक। तो इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि उसके पास दर्द है, उसके पास दर्द है, ठीक है। तो उसके पास है ये मतलब आ गया, तो that is why she has और he has what a headache. Head में जब एक हो जाए, ए सी एच ई, इसका मतलब होता है दर्द, पेन। कहां पे दर्द हुआ है? हेड पे, तो हेड एक, ए सी एच ई, ए सी एच ई, इसका उच्चारण क्या होता है? एक, और हेड में है that is why headache, that is why ये क्या हो जाता है? हेड प्लस एक, हेडेक, ठीक है। तो शी हैज अ हेडेक।
क्लियर है? तो उसके सिर में दर्द है। क्लियर है? अभी हैज का इस्तेमाल हम लोग देखेंगे helping verb के रूप में क्या कैसे होना है। helping verb यानी सहायक क्रिया के रूप में नियम वही सेम रहेगा। आप इसका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ ही, सी, इट और नेम के साथ करेंगे। स्ट्रक्चर देखिए, structure subject plus has plus V three plus object, मतलब जहां पे हैव था वहां पे हैज आ जाएगा। क्लियर है ना? चलो सेंटेंस देखो, सेंटेंस बिल्कुल आसान, बिल्कुल सिंपल। वह जा चुका है, या इसी सेंटेंस को हम लोग कह सकते हैं क्या, वह चला गया है, वह चला गया है, वह जा चुका है बोलो या वह चला गया है बोलो। क्लियर? तो अभी देखो जा चुका है, चला गया, मतलब काम जो है ना कंप्लीट हो जाएगा। जा चुका है मतलब वो अब यहाँ पे है नहीं, निकल गया, रास्ते में होगा कहीं पे, ठीक है। तो वह चला गया है, वह ही हैज आ गया, जा, जाना, गो, भी थ्री लगाना है, go and gone, he has gone, कहाँ गया, he has gone to market. अगर ऑब्जेक्ट होता, मार्केट होता तो हम लोग यहाँ पे बचा खुचा शब्द यहाँ पे आता, बट है नहीं तो नहीं लगाएंगे, ठीक। उसे नौकरी मिल गई है, उसने नौकरी पा ली है, उसके पास है, मतलब नौकरी पाने का काम हो गया पूरा। तो that is why she has got a job, ठीक है, she has got a job. तो ये गॉट जो है ये गेट का भी थ्री है, गेट का भी थ्री है। पहले क्या होता था कि अभी डिक्शनरी में आप सर्च करेंगे तो गेट, गॉट, गॉट, ठीक है, ये V one, V two, V three. पुराना डिक्शनरी वगैरह अगर आप खोजेंगे या पुराना कोई ग्रामर का बुक खोजेंगे तो गेट, गॉट, गॉटन आपको दिखेगा उसमें, ठीक है। तो आप कहेंगे सर कि गलत क्या है, गलत कुछ भी नहीं है, चेंज हो गया, मॉडर्न जमाना आ गया, थोड़ा तो अपडेट कर दिया गया। तो अभी क्या हो रहा है, क्योंकि ये गॉटन ना बोलने में अच्छा नहीं लगता था, दैट इज वाई इसको अपग्रेड किया गया। जैसे सेम चीज फॉरगेट के साथ भी है, forget, F O R G E T, forget, forgot, forgotten, है ना। जो पुराने लोग हैं उनको पता होगा, या अभी भी पुराना डिक्शनरी वगैरह पलटाएंगे, पुरानी कोई ग्रामर की बुक पलटाएंगे तो आपको दिखेगा। नई जितनी भी बुक है, Wren and Martin English grammar book जिसको हम लोग रेफर करते हैं मॉडर्न, है ना, वो अपडेट भी होता रहता है, उसका वॉल्यूम आता रहता है। तो हम लोग जो भी इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं आपसे तो वो अपडेटेड बुक से शेयर होता है। ऐसा नहीं कि कोई भी इंटरनेट का ज्ञान आपके पास प्रस्तुत किया जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारा कंटेंट जो है बहुत ही रिसर्च होता है। हाँ, छोटा मोटा कभी कभार पढ़ाते पढ़ाते अगर एरर आ गया, मुंह से कोई गलत निकल गया, दैट इज डिफरेंट थिंग, है ना। बट ऐसे आपको जो भी चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है वो रिसर्च्ड है, ऑथेंटिक है, ठीक है। आई बात समझ में? तो ये चीज़ है। तो गेट, गॉट, गॉटन, गॉट, ठीक है। इसलिए अचानक से कोई ये नहीं समझे सर अचानक से भी थ्री बोले और यहाँ पे भी टू क्यों लिख दिए, तो ये भैया भी थ्री ही है, ठीक है, अपडेट हो चुका है।
App इंस्टॉल कर लो, गूगल प्ले स्टोर पे जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी है, इंस्टॉल कीजिए, ठीक है। जो भी कोर्स करना चाहते हैं, spoken English, English grammar, English reading, English foundation, SSC, bank, है ना, जो भी कोर्स करना चाहते हैं इंडिविजुअल कोर्सेस, वहाँ पे आपको दिखेगा, उसकी फ़ी दिखेगी। तो अगर आप एडमिशन लेने की इच्छा है एडमिशन ले सकते हैं। ये है व्हाट्सएप नंबर, कॉलिंग नंबर, जो भी एक डाउट हो, कुछ पूछना चाहते हैं, इस पर व्हाट्सएप कर लेना, पूछ लेना, ठीक है। ऐसे पूछने की कोई ज़रूरत नहीं, सीधा सीधा जाओ, पसंद आता है, समझ में आता है तो एडमिशन ले लो, ठीक है। क्योंकि कब तक सीखोगे, 2024 में कुछ ना कुछ कर गुजरना है, है ना। अंग्रेजी सीखने के लिए बैठे नहीं रहना है ज़िंदगी भर, सीखेंगे, सोचेंगे, देखेंगे, इधर से उधर, इधर से उधर, आज इसका वीडियो देख रहे, कल उसका वीडियो देख रहे, ऐसा नहीं करना है। जो टीचर एक समझ में आता है उसको पकड़ो और उसको देखो और सीख करके कंप्लीट करो। आई बात समझ में? चलो मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you so much, all the best, happy learning. और क्लास पसंद आ रही है, समझ में आ रही है, शेयर करो यार, है ना, शेयर करो अपने near one, dear one, love one, जो भी आपके करीबी हैं, रिश्तेदार हैं, मित्र हैं, उनको शेयर कीजिए। All the best, happy learning.